शायद जीवन क्या है? जीवन क्यों है? जीवन कैसा है? हमें शायद ये याद ही नहीं आता। कई लोग इसी वजह से मानसिक तनावों में जीते रहे हैं। तो दूसरी और लोगों ने मुझे ये भी शेर किया है कि कैसे लोकडाउन के दोरान खुशियों के छोटे-छोटे पहलू भी उन्होंने जीवन में री-डिस्कवर किये हैं। कई लोगों ने मुझे पारमपारी इंडोर गेम्स खेलने और पूरे परिवार के साथ उसका आनन लेने के अनुभव वेजे हैं। साथियों हमारे देश में पारमपारी खेलों की बहुत समरुद्ध विरासत रही है। जैसे आपने एक खेल का नाम सुना होगा पचीसी यह खेल तमिनाडु में पलनान नुंगली करणाटक में अली गुली मने और आंध पुदेश में वामन गुंटलू के नाम से खेला जाता है। यह एक प्रकार का स्ट्रेटेजी गेम है जिसमें एक बॉड का उप्योग किया जाता है। इसमें कई खांचे होते हैं जिनमें मौझूद गोली या बीच को खिलाडियों को पकड़ना होता है। कहां जाता है कि यह गेम दक्षिण भारत से दक्षिण पूर्वे एशिया और फिर दुनिया में फाला है। बच्चे भी बस एक ही साइज के पांच छोटे पत्तर उठाएं और आप गुट्टे खेलने के लिए त्यार एक पत्तर हवा में उछा लिए और जब तक वो पत्तर हवा में हो आपको जमीन पर रखे बागे पत्तर उठाने होते हैं। पर हमारे हाँ इंडोर खेलों में कोई बड़े साधनों की जरूर नहीं होती है। कोई एक चोग या पत्तर ले आता है उसे जमीन पर ही कुछ लगी रेखीत देता है और फिर खेल स्विरू हो जाता है। जिन खेलों में डाइस की जरूरत परती हैं कोडियों से या इमली के बीच से भी काम चल जाता है। साध्यों मुझे मालूम है आज जब मैं ये बात कर रहा हूँ कितने ही लोग अपने बचपन में लोट गए होगे। कितनों को ही अपने बचपन के दिन याद आ गए होगे। मैं यही कहूंगा कि उन दिनों को आप भूले क्यों है। उन खेलों को आप भूले क्यों है। मेरा घर के नाना, नानी, दादा, दादी, घर के भुजुद्गों से आग रहे हैं कि नई पीडी में ये खेल आप अगर ट्रांस्पर नहीं करेंगे तो कौन करेगा। जब online पढ़ाई की बात आ रही हैं, तो balance बनाने के लिए, online खेल से मुक्ति पाने के लिए भी हमें ऐसे करना ही होगा। हमारी UAPD के लिए भी, हमारे startups के लिए भी यहां एक नया अवसर है। और मजबूत अवसर है, हम भारत के पारंपारिक इंडोर गेम्स को नए और आकर्षक रूप में प्रस्थूत करें। उनसे जुड़ी चीजों को जुटाने वाले, सप्लाइ करने वाले startups बहुत popular हो जाएंगे। और हमें ये भी याद रखना है, हमारे भारतिय खेल भी तो लोकल है, और हम लोकल के लिए पार्षक के लिए। और हमें प्रस्थूत करें।